नमस्कार, आज हम आपको बताएंगे, जीना डायोट के सीरीज और पैरलल कनेक्शन का कंसेप्ट और कैलकॉलेशन, यहां हमने जीना डायोट का सीरीज कनेक्शन दिखाया है, करेंट ऐसे बहर ही है, और जो जीना डायोट है, वो 10 वोल्ट और 0.1 अम्पियर का है, दोनों एक ही रेटिंग के हैं, तो इस जीना डायोट की वाटेज कितनी हो गई, 10 इंटू 0.1, वोल्टेज गुणा करेंट 1 वाट, ठीक है, तो 10 वोल्ट पैंट 1 अम्पियर का ये भी है, और ये भी है, अज जो हम इनको सीरीज में कनेट करेंगे, तो टोटल वोल्टेज कितना हो जाएगा, 10 प्लस 10, 10 प्लस 10, बराबर 20 वोल्ट, और करेंट वही रहेगी, क्योंकि 0.1 अम्पियर करेंट जोनों में वही बह रही है, करेंट डबल नहीं होई, करेंट उतनी ही रहेगी, वोल्टेज डबल हो जाएगा, और पावर, पावर भी डबल हो जाएगी, टोटल वोल्टेज 20 गुणा 0.1 अम्पियर 2 वाट, तो ये तो उनका voltage add हो जाता है, current वही रहती है, और power भी double हो जाती है, मैं एक बात और बताऊं आपको, कि जब आप 10 बूल का जीनल डायोड लेंगे बाजार से, तो वो exact 10 बूल नहीं होगा, उचमें tolerance होगी 5% या 10%, तो यह exact 20 या 10 नहीं आएगा, थोड़ा कम जादा आएगा, ठीक है, अब आगले सरकेट में भी हम सीरीज में दिखाएंगे, अगर इसकी direction बदल देंगे, दिखाता हूँ कैसे, यह देखिए, यह वाला जीनल डावर ऐसे ही लगा है, इसको हमने उल्टा कर दिया, यह हमने इसलिए बताया, कि जब आगे का calculation आप देखें, तो आपको दोनों सरकेट में अंतर पता हो, इस वाले सरकेट में इसका cathode और इसका anode एक दूसर से connect है, मगर यहाँ पर ऐसा नहीं है, यहाँ पर दोनों cathode एक दूसर से connect है, यह अंतर है, देखिए, यहाँ फिर सीरीज में लेगी है deena diode, मगर इसका और इसका cathode एक दूसर से connect है, और current ऐसे बह रही है और यह दोनों 10V और 0.1A के हैं तो जब current ऐसे बहेगी तो यहाँ पे तो आपको 10V मिलेगा लेकिन यह फारवर्ड बाइस है तो यहाँ पे 10V नहीं सिर्फ 1.2V मिलेगा यह 1.2 कहां से आया इस जीनर डायोट के data sheet में आप देखें तो मिलेगा उसमें लि भी हो सकता है कितनी current बैती है उसी साफ से है तो जो बोल्टेज हम दिखा रहे हैं यह fix नहीं है थोड़ा सा change होते हैं tolerance भी होती है component की और current पे डिपेंड करता है तो full voltage कितना हो गया इसका फारवर्ड राप 1.2V और इस जीनर डायोट का voltage 10V यह आगया 11.2V और current वही रहेग है और power कितनी हो गई total voltage गुणा current यह आजाएगा 1.12V ठीक है ना यही मैंने अभी पिछले सरकिट में बतायता है कि मैं उल्टा connection दिखा रहा हूं अब हम क्या करते हैं इसका एक और वर्जन दिखाते हैं यह देखिए यह और यह सरकिट एक ही है इन दोनों का calculation भी एक ही है फर्क क्या है कि इसमें दोनों cathode एक दूसरे connect थे और इसमें दोनों के ए नोड एक दूसरे से connect है यह यह कह लिजिए कि यह वाला जीना डायोड इधार आ गया है और यह वाला जीना डायोड इधार आ गया है अगर series में आप change कर दें connection तो कोई फर्क नहीं पड़ता तो आप ऐसे करें या ऐसे करें दोनों के case में आपको 11.2 वोल्ट मिलेगा और current वही रहेगी तो यहां पर आपको double voltage नहीं मिल रहा अब इस circuit में हमने जीना डायोड के parallel connection दिखाए हैं यहां से DC current आ रही है इधर जाएगी और इधर जाएगी और ऐसे वापिस हो जाएगी यह वाला जीना डायोड 10.1 A का है और यह वाला भी 10.1 A का है अब मैंने अभी आपको बताया था कि जो जीना डायोड का voltage होता है उसमें tolerance होती है 5% या 10% वो data sheet में मिलेगा आपको मान लिजे tolerance है 5% इसका मतलब यह हुआ जो जीना डायोड है उसका voltage 10 वोल्ट की जगा 9.5 से 10.5 के बीच में कहीं भी हो सकता है यह प्लस 5% और यह माइनस 5% इसके अलावा यह voltage current पे भी depend करता है current थोड़ी कम जादा होगी तो voltage कम जादा होगा तो यह दो जीना जब आप parallel में लगाएंगे तो दोनों का voltage बराबर नहीं होगा 10 वोल्ट 9.5 भी हो सकता है 10.5 भी हो सकता है इसका मतले भी यह हुआ कि एक जीना डायोट का voltage कम होगा और एक का जादा होगा दोनों के बराबर होने के chances बहुत कम है मान दिजे इस जीनार डाइवोट का वोल्टेज कम है 9.5 वोल्ट इसका जादा है तो जब जीनार डाइवोट का वोल्टेज कम है एक का तो ये सारी करेंट इससे चली जाएगी इसमें कम जाएगी इसमें जादा जाएगी तो इस तरह से क्या होगा जो current है न ये 0.1 लेता है, ये 0.1 लेता है, दोनों add होके total 0.2 ampere current यहां आजाएगी, ऐसा नहीं है, ये दोनों current add नहीं हो पाएंगी, क्योंकि एक ज्यादा load लेगा और एक कम, थोड़ा सा फाइदा होगा, आपका 0.1 ampere के दिखा, 0.11 ampere हो जाए, 10% फाइदा हो जाए, 20% फ double नहीं होती, क्योंकि इनका voltage बराबर नहीं होता, जिसका voltage कम होता है, उससे current जाने लगती है, दूसरे में current नहीं जा पाती, या थोड़ी जा पाती है, ठीक है, तो current double नहीं होई, current करी करीब उतनी ही रही है, थोड़ा सा ज्यादा, और voltage वोई रहा, जिसका voltage कम होगा, वो वाला वोल्टेज आपको यहां पे मिलेगा तो आपको वार्टेज भी डबल नहीं मिलेगी सीरीज में आपको वार्टेज डबल मिल रही थी वोल्टेज डबल मिल रहा था करेंट वही थी यहां पे वोल्टेज वही है करेंट में कोई फाइदा नहीं वार्टेज में कोई फा यह देखिए, यह कैथोड उपर है इधर, इधर कैथोड नीचे है, मैं ऐसे लगा दूगा, समझ में आगया ना, तो इस सर्कुट में और अगले सर्कुट में अंतर, यहाँ पर भी जीना डाउट पारलल में कनेक्ट है, मगर जैसे हमने अभी बताया, इसकी डारेक्शन हमने बजल दी है, अब क्या होगा, जो DC करेंट ऐसे बह रही थी न, तो इसका ड्राप 1.2 बोल्ट है, फारवाल ड्राप, तो सारी करेंट इससे चली जाएगी, इससे और इधर से नहीं जाती, तो यह DC करेंट सारी इससे चली जाएगी, तो आपको 0.1 Ampere ही मिलेगा, और इसके अग्राज बोल्टेज कितना मिलेगा, इस जीना डाउट का फार बोल्टेज ड्राप, जो कि 1.2 बोल्ट या थोड़ा सा काम है, यह ड्राप हर जीना डाउट का जालग होता है, और थोड़ा करेंट पर भी ड्राप करता है, यह कितना होगा, यह आपको जीना डाउट की डेटाशीट में देखना पड़ेगा, तो हमने आपको जीना डाउट के बहुत से कामबनिशन बताए, सीरीज कनेक्शन और पार्रल कनेक्शन के, आपको जरूर गया होगा, अब आर यहीं समाव्द करते हैं,